Five second, two second, ready. अध्यक्ष महोदय, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी हमारी एक सुप्रतिष्ठित संस्था है। यह बहुत सुंदर स्थल में स्थित है और इसका संचालन बड़ी कुशलता से हो रहा है। इसलिए यहाँ आने पर बहुत खुशी होती है। विशेषतः यहाँ के प्रतिभाशाली युवकों को देखकर जिन्होंने इक्यावनवां कोर्स पूरा कर लिया है और जो हमारी स्वतंत्रता की रक्षा करते रहने की भारी जिम्मेवारी संभालेंगे। अकादमी में प्रवेश पा सकना एक श्लाघनीय अवसर है। इसके लिए कड़ी प्रतियोगिता करनी होती है। यहाँ रहकर आपको यह मौका मिलता है कि आप अपनी शारीरिक मजबूती, जोखिम से जूझने की क्षमता, मानसिक सजगता ताकि नमनीयता विकसित कर सकें तथा सैनिक समूह रचना और तकनीकी की बारीकियों से हृदयंगम कर सकें। आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि कौन सी ऐतिहासिक शक्तियाँ सक्रिय हैं। आधुनिक युग में सैनिक नेतृत्व के लिए इन सब की आवश्यकता होती है। एक समय था जब सैनिक से केवल शारीरिक क्षमता की ही अपेक्षा की जाती थी, मानसिक सजगता की नहीं। हालांकि यह देखा गया है कि महानतम सेनाध्यक्ष अपने शारीरिक साहस के साथ साथ बौद्धिकता और सूझबूझ के लिए भी विख्यात रहे हैं। रक्षा के क्षेत्र में आधुनिकतम प्रौद्योगिकी के समावेश से विश्लेषण तथा वैचारिक समन्वय की क्षमता और भी आवश्यक हो गई है। प्रत्येक स्तर पर अफसरों के लिए एक प्राथमिक ज़रूरत यह है कि वह औरों का विश्वास तथा वफादारी प्राप्त कर सकें। वफादारी किसी परंपरा के रूप में नहीं प्राप्त होती है। इसके लिए एक प्रकार की पारस्परिकता जरूरी होती है। जवान उन अफसरों के प्रति आज्ञाकारी होते हैं जो उनकी चिंता करते हैं तथा उन्हें किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए प्रेरित कर सकते हैं। आजकल के युद्ध संपूर्ण युद्ध बन गए हैं और प्रचार माध्यम अपनी रोशनी युद्ध संबंधी प्रयासों पर डालते हैं। सैनिक नेता जो कुछ करते हैं वह पूरे राष्ट्र के सामने होता है। इसलिए यह और भी ज़्यादा ज़रूरी है कि वे अपनी कर्तव्य निष्ठा तथा योग्यता से पूरी जनता का विश्वास प्राप्त करें। चाहे सैनिक जीवन हो या असैनिक जीवन, उसके नेताओं को विगत के अनुभवों की पूरी जानकारी होने के साथ साथ भविष्य के बारे में भी अवश्य सोचते रहना होगा। जो लोग अतीत की अनदेखी करते हैं उन्हें अक्सर पहले की भूलें दोहराने का दोषी ठहराया जाता है, लेकिन जो भविष्य की परिकल्पना नहीं करते वे अपने आप को दोष के हवाले कर देते हैं। मेरे प्यारे देशवासियों, हमारा यह कृत संकल्प है कि नई आर्थिक नीति सामाजिक न्याय की संवर्धक बने तथा उसका पूरा पूरा लाभ हमारे दलित, आदिवासी, पिछड़े और पिछड़ों में से पिछड़े वर्गों तक पहुँचे। इस दिशा में गत तीन वर्षों में हमने कई महत्वपूर्ण योजनाएँ शुरू की हैं। इसी क्रम में अब हम कुछ नए कदम उठाने जा रहे हैं। ग्रामीण इलाकों में अधिक और सुनिश्चित रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार दस हजार करोड़ रुपए की एक नई महत्वाकांक्षी योजना शुरू कर रही है। केंद्र सरकार द्वारा प्रायोजित यह योजना संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना होगी। इसके अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायतों द्वारा संचालित स्थायी विकास के कार्यों में काम करने वालों को नकद और अनाज के रूप में मजदूरी मिलेगी। इसके लिए पाँच हजार करोड़ रुपए के मूल्य का 50 लाख टन अनाज राज्यों को हर वर्ष आवंटित किया जाएगा। मौजूदा सभी रोजगार योजनाओं को इस बृहद योजना में सम्मिलित किया जाएगा। इस योजना से लगभग 100 करोड़ श्रम दिन के रोजगार के अवसर उत्पन्न होंगे। हमारी अर्थव्यवस्था में एक खास विसंगति है। प्रायः समूची बचत बैंकों में जमा है। बैंक इसका पूरी तरह से विकास कार्यों में इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। दूसरी तरफ अर्थव्यवस्था के असंगठित क्षेत्रों को बैंकों की सहायता नहीं मिलती। ये असंगठित क्षेत्र हमारी अर्थव्यवस्था का दो तिहाई हिस्सा है। इस क्षेत्र के ऋण वापसी की साख बड़े उद्योगों की तुलना में अच्छी है। हम असंगठित क्षेत्रों को साधन मुहैया कराने के लिए कुछ संस्थागत प्रबंध का विचार कर रहे हैं। विकेंद्रीकरण के बिना ना तो विकास में तेजी संभव है, ना ही इसमें जनता की भागीदारी। इसीलिए दस वर्ष पहले पंचायती राज संस्थाओं को अधिकार सौंपने के लिए हमारे संविधान में दो महत्वपूर्ण संशोधन किए गए, लेकिन अभी भी वित्तीय और प्रशासनिक दृष्टि से हम पंचायतों को पर्याप्त रूप से अधिकार संपन्न नहीं बना पाए हैं। इस महत्वपूर्ण उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए सरकार शीघ्र ही एक राष्ट्रीय बहस छेड़ेगी, जिसमें पंचायती राज संस्थाओं के तीस लाख से अधिक <clears throat> सभी निर्वाचित प्रतिनिधियों को शामिल किया जाएगा। हम चाहेंगे कि विकास की प्राथमिकताओं का निर्धारण, कार्यक्रमों की योजना तथा कार्यान्वयन ग्रामवासियों की भागीदारी से पंचायतें स्वयं करें। इसके लिए पंचायतों को तथा ग्रामीण विकास कार्यों में लगे गैर सरकारी संगठनों को बैंकों से ऋण उपलब्ध कराने के बारे में भी कदम उठाए जाएंगे। बीसवीं सदी के अंत तक सबके लिए शिक्षा मुहैया करने का लक्ष्य रखा गया था, लेकिन हम अभी इस लक्ष्य में काफ़ी दूर हैं। फिर भी पुरुष और महिला साक्षरता दर में वृद्धि के आंकड़े लगातार ऊपर की ओर जाते दिखाई दे रहे हैं।